आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video ke andar मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी अपने mi account का recovery email ID change करना चाहते हैं तो उसे आप कैसे चेंज कर सकते हैं और उसमें नया ईमेल आईडी कैसे आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक ऐड ही नहीं किया है, आप पहली बार ऐड करना चाहते हैं तो भी यही प्रोसेस रहता है, तो आप कैसे ऐड कर सकते हैं वो भी मैं आपको इस video ke andar डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपको यानी कि सेटिंग ओपन करना है। सबसे पहले आपको mi account setting open करना है और वहां पे देखने को मिलेगा अकाउंट सिक्योरिटी सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने को मिल जाता है recovery email आईडी, आपको करना क्या है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखने को मिलेगा चेंज ईमेल एड्रेस का ऑप्शन, यहाँ पे आपको यानी कि बड़ा बड़ा देखने को मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो मैं यहाँ पे चेंज ईमेल यानी कि चेंज ईमेल एड्रेस पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डाल देना है जो भी यहाँ पे ऐड करना चाहते हो। तो मैं यहाँ से ये वाली ईमेल आईडी ऐड करना चाहता हूँ तो मैंने इसको फिलअप कर दिया। फिलअप करने के बाद आपको करने के नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा, ये कैप्चा आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। जैसा ये कैप्चा आपको देखने को मिले कैपिटल लेटर में, स्मॉल लेटर में, वैसा ही आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। तो मैं वीडियो को पॉज कर लेता हूँ, मैं अपने कैप्चा को फिलअप कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे कैप्चा को फिलअप कर लिया है। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक कर लेते हैं तो आपको कैप्चा यहाँ पे हमारा इनकरेक्ट हो चुका है, आपको फिर से कैप्चा फिलअप कर लेना है। तो हमारा यहाँ पे कैप्चा फिलअप हो चुका है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखने को मिलेगा वेरीफाइड का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देते हैं तो आपका जो ईमेल आईडी यहाँ पे आपने यानी कि यहाँ पे चेंज करने के लिए जो आपने ईमेल आईडी ऐड किया है वो आपका ईमेल आईडी आपका 24 आवर में make sure to activate your account within 24 hour, यानी कि यहाँ पे आपका 24 आवर लगेगा और यहाँ पे आपका ईमेल आईडी यहाँ पे चेंज हो जाएगा जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे ऐड किया है, और यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। तो ऐसे अपने मोबाइल फोन के अंदर आप recovery email आईडी ऐड कर सकते हैं और उसे आप चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप पहली बार ऐड कर रहे हैं तो इसी तरीके से आप ऐड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।